आज की वीडियो ना बहुत ही काम की है और ये काम की इसलिए है क्योंकि एक तो दिवाली आने वाली है और आपने मलाई रखी होगी फ्रिज के अंदर, उसको बनाना होगा, लेकिन सोच रहे होंगे कि कैसे बनाऊँ, इतना टाइम लगने वाला है। तो चलिए आज आपको बिना टाइम के और बिना मेहनत के सिर्फ एक चम्मच से मलाई से घी निकालना आपको दिखा रही हूँ। तो चलिए एक बर्तन लेंगे और बर्तन थोड़ा गहरा लेना है आपको और थोड़ी भारी पेंदी वाला हो, हल्के पेंदी वाले से ना थोड़ा दिक्कत हो जाता है। और साथ में लेंगे एक चम्मच। ये चम्मच आप मान के चलिए कि जो खाना खाते हैं ना उस चम्मच से थोड़ा सा बड़ा है। ये दही निकालने वाली जो चम्मच होती है वो है। तो जो मैं मलाई यूज़ कर रही हूँ ना, ये पूरे एक हफ्ते का मलाई है। मेरे घर पे फुल क्रीम दूध आता है तो उसकी मलाई अच्छी होती है और मैं इसीलिए लेती हूँ कि मुझे बाहर से घी ना लेना पड़े। और आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं सालों भर पूरे आ, मतलब पूरे साल भर अपने घर का ही घी यूज करती हूँ। तो ये जो मलाई है उसे मैंने फ्रीज़र में रखा था। अक्सर हाँ आप अगर फ्रिज में रख देते हैं ना तो मलाई ख़राब हो जाती है, तो इसलिए आप उसे हमेशा फ्रीज़र में रखें, निकालें, उसके अंदर फिर अपना नया जो मलाई होता है वो डालें और उसके बाद उसे ढक के फिर से रख दें। चलिए अब मैं मलाई का बता दूं कि यहाँ पे चम्मच से क्या किया मैंने, इस मलाई को थोड़ा सा फैला दिया। एक दो घंटे पहले ही मलाई को आप निकाल दें क्योंकि अब थोड़ा सा ठंडा वैसे भी हो गया है और साथ में क्या होता है कि हल्का सा वो बाहर का मॉइस्चर जो है ना ख़त्म हो जाता है, तो वो थोड़ा अच्छे से मिलाने में बनता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं चम्मच से सिर्फ इसको मिला रही हूँ और देखिए कुछ नहीं करना आपको, पीछे से जो चम्मच के पीछे वाला हिस्सा होता है उससे आपको सिर्फ मतलब इसको मलाई को फैलाना है। जैसे जैसे फैलाते जाएंगे आपका जो है वो मलाई है ना वो पानी छोड़ता चला जाएगा। तो मैं यहाँ पर यही दिखा रही हूँ कि सिर्फ आपको जो चम्मच का पीछे वाला हिस्सा है उसका यूज करना है, उससे थोड़ा प्रेशर बनता है और आप मतलब उसको बस फैलाते रहिए मलाई को। देख सकते हैं जिस तरीके से मैं फैला रही हूँ, जितनी भी गुलठियाँ वगैरह होती हैं थोड़ा सूख जाता है ना फ्रिज में भी, तो उसको गुलठियाँ वगैरह को आपको तोड़ देना है और साथ में उसे इस तरीके से मिलाते जाना है। फ्रेंड्स आप विश्वास नहीं करेंगे, ये मुश्किल से पाँच से सात मिनट के अंदर ये मलाई अच्छे से तैयार हो जाता है और इसका हम घी बनाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं जैसे ही थोड़ा सा टाइम हुआ, दो से तीन मिनट, तो इसमें से जो एक मलाई का जो पानी होता है वो निकलने लग गया और बस मैं बिल्कुल ही जोर नहीं लगा पा रही हूँ, मतलब लगा ही नहीं रही हूँ और बस हल्के हल्के हाथों से चम्मच से इसको मैं घुमाती जा रही हूँ। पहले तो मैं इतना मेहनत करती थी मैं बता नहीं सकती, इसको घंटों में फेंटती थी तब जाके इसमें से मलाई अच्छे से निकल पाता था।
तो यहाँ पर मुझे फेंटते हुए हो गए 5 मिनट, तो मैंने इसके अंदर हल्का सा पानी डाल दिया है क्योंकि काफ़ी थिक है। और पानी निका डालने से ये होगा कि वो लिक्विड ही हो जाएगा और आपकी मलाई जो है ना वो अच्छे से निकल जाएगी। तो अगर आप सोच रहे हैं कि सिर्फ उसको ऐसे चलाते चलाते बहुत ज़्यादा पानी निकल जाएगा तो वो नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर दूध तो हमने डाला नहीं है, तो जितना हो, उसका अपना जो होगा पानी उतना ही निकलेगा और उसे ज़्यादा बनाने के लिए आपको पानी डालना पड़ेगा। तो थोड़ा सा ठंडा पानी डालिए, गर्म पानी मत डालिएगा, नहीं तो सारा मलाई ख़राब हो जाएगा। तो बस इसको हमें क्या करना है, अब धीरे धीरे करके सेट करना है। और जैसे जैसे आप चम्मच से इसको खूब दबा दबा के मतलब उसको बराबर करते रहेंगे और आराम से उसको कीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है। तो बस उसमें भी 2 से 3 मिनट आपको लगेंगे और ये तैयार हो जाएगा। चलिए, मलाई का जो पानी होता है ना, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आप चाहें तो इसको आटा गूँथने में भी काम ला सकते हैं या फिर इसके अंदर नींबू डाल के पनीर भी बना सकते हैं। चूल्हे पे चढ़ा दीजिए, थोड़ा सा नींबू का रस इसके अंदर डालिए और इसमें से थोड़ा सा पनीर निकल जाएगा। 3 से 4 पराठे तो आपके बन ही जाएंगे अगर आप बनाना चाहते हैं तो। या फिर इसको ऐसे ही आप क्या करिए, आटा गूँथने के में काम ले आइए। आटा ना बहुत सॉफ्ट गूँथता है और उसको जल्दी ख़त्म कर लीजिएगा, क्योंकि आखिरकार है तो ये मलाई का ही पानी और वो फ्रीज़र में रखा है या फ्रिज में रखा है, लेकिन काफ़ी टाइम हो गया है तो उसे यूज़ कर लीजिए जल्दी से। पर रोटी बड़ी अच्छी बनती है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा हाथ बिल्कुल ही गंदा नहीं हुआ। जब आप कटोरी की पेंदी से करते हैं या कोई और भी चीज़ों का यूज़ करते हैं, मिक्सी का, सारी चीज़ों में मलाई इतनी ज़्यादा लग जाती है कि आपको उसको साफ़ करने में ही इतना टाइम लग जाता है। चलिए, मैं तो इस मलाई को पानी को क्या करूँगी, मिक्स करके पौधों में डालूँगी, क्योंकि मेरे गमले हैं कुछ, तो मैं उसके अंदर डालूँगी, क्योंकि गमलों में भी जब आप इसको डालते हैं ना तो पौधों को बहुत फ़ायदा होता है। यहाँ पर मैंने बिल्कुल ही 2 पानी से इसको क्लीन कर लिया। अब इसको क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है और इसे अब हम, हमने गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। तो देख सकते हैं अब धीरे-धीरे ये पिघलने लगा है और तेज़ आंच कर दीजिएगा जिससे कि ये जल्दी से पिघल जाए, क्योंकि काफ़ी थिक होता है ना ये, और पिघलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मुश्किल से 1 से डेढ़ दो मिनट में ये पिघल जाता है। देख सकते हैं सामने से ही ये आपका पिघ मतलब जो घी है वो पिघल गया। और चम्मच से हमको हिलाते जाना है इसको, जिससे कि जो भी गिल्टी विल्टी हो जल्दी से पिघल जाए। तो देख सकते हैं कलछी में जो लगा हुआ है वो भी उसके अंदर मिला दीजिए। और ये जो ट्रिक है दोस्तों बहुत ही काम की है, आप विश्वास कीजिए, एक बार बना के देखिए। और मैंने ये ट्रिक बहुत सारे लोगों को बताई हुई है, उन सबको ये काम आती है।
तो यहाँ पर अब थोड़ा सा उबलने का इंतज़ार कर रही हूँ मैं और देख सकते हैं ये बिल्कुल ही अब उबलने वाला है। तो प्लीज़ इस जगह को छोड़ के कहीं मत जाइए, क्योंकि सेम जैसे दूध को आप छोड़ के जाते हैं और वो उबल के गिर जाता है, उसी तरीके से ये घी का भी जो पहला वाला उबाल है ना, वो अगर आपके आँखों से ज़रा सा भी इधर उधर हुआ तो ये बाहर निकल के आ जाएगा। तो इसको मिला दीजिए एक बार और उबल, उबाल दीजिए, मतलब दो तीन उबाल आपको लगाना है, जिससे कि ये अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा और उबलने से थोड़ा सा इसका जल्दी वाला जो एक कंटेंट होता है वो आ जाएगा। तो इसे मैंने दो आँच, दो तीन बार उबाल लिया और अब आँच को मैंने मीडियम कर दिया। अब इस मीडियम आँच पे इसको पकने देना है। हाँ, पाँच से सात मिनट आपको लग सकते हैं। एग्जैक्ट टाइम मैं नहीं बता सकती क्योंकि मैं घड़ी नहीं देख रही हूँ, लेकिन हाँ उतना लगेगा। और देख सकते हैं कि जो आपको दिख रहा है ना, बस उसी तरीके से ही अपने आप ही उबलते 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 फिर ये अपना घी का रूप पकड़ लेगा। तो देख सकते हैं ये घी अब देखने में कैसा लग रहा है आप लोगों को, लग रहा है ना कि बन चुका है। तो यहाँ पर घी बिल्कुल ही तैयार है। बस इसे थोड़ा सा मैं और पकाऊंगी क्योंकि अपना अपना वो होता है। मुझे लगता है कि मुझे घी को हल्का सा और कलर चेंज हो जाए तभी रखूं, क्योंकि ये हल्का सा कच्चा माना जाएगा। जब तक कि वो मलाई जो है ना ऊपर वाली, वो अपनी कलर जो है सो थोड़ी डार्क जो चॉकलेट होता है उस टाइप से ना हो जाए, तब तक थोड़ा सा उबालेंगे। अब ये घी बिल्कुल ही तैयार है। इसे मैंने थोड़ा सा और उबाला और नीचे से बहुत ज़्यादा नहीं चलाना आपको, अगर ज़्यादा चलाएंगे तो घी ना नहीं बन पाएगा, फिर वो सारा ऐसे बुलबुले से निकलते रहेंगे और एक साथ ही सारा पकने लग जाएगा। तो देख सकते हैं ये घी हमारा बिल्कुल ही तैयार है। अब मैं आंच को बंद कर दूंगी और जो बर्तन की जो गर्माहट है वो उसी में अब थोड़ी देर के लिए ये अपना पकेगा और अच्छे से ये कलर आ जाएगा। साथ में हमारा घी कभी भी नहीं ख़राब होगा। तो घी जो ख़राब होता है ना कई लोगों का, वो इसी वजह से होता है क्योंकि वो थोड़ा कम बनाते हैं, मतलब कम गर्म करते हैं, इसके कलर आने तक का इंतज़ार नहीं करते। जैसे ही मलाई हल्का सा वो देखते हैं कि जमने लगा तो बंद कर देते हैं। तो ये गलती आप मत कीजिएगा, नहीं तो आपकी जो घी है ना वो थोड़ी ख़राब होने का चांस रहता है। और इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना घी जो हल्का सा रेड हो जाता है, वो काफ़ी दिनों तक चलेगा। चलिए इसे अब हम ठंडा करते हैं और ठंडा करने के बाद इसे बर्तन में रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर मैंने एक छोटा सा बर्तन लिया है और जो भी मैं डेली यूज़ करती हूँ वो लिया है और छन्नी ली है। तो पहले मैं इसके अंदर डाल लेती हूँ क्योंकि ये रोज़ का काम होता है जो रोटी वगैरह में हम लगाते हैं, तो मैं पहले इसके अंदर रख लेती हूँ और जो बचेगा वो किसी और बर्तन में रखेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मैं बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाना चाहती हूँ, लेकिन कई बार कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो बताने में टाइम लग जाता है, तो उसमें वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है। तो कोई बात नहीं, आप लोग एंजॉय कीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पर मैंने इस शीशी के अंदर इसे भर दिया है और ये मेरे डेली यूज़ के लिए, और कलर देखिए कितना परफेक्ट है। बाकी मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है जिसमें मेरा घी खाली हो गया है, तो मैं इसी के अंदर घी रखती हूँ। तो मैंने सोचा चलो मैं इसी में डायरेक्ट अपना घी शिफ्ट कर लेती हूँ, क्योंकि चार बर्तन में रखने से घी का जो होता है ना बर्तन, वो थोड़ा सा फिर वो ऐसा भी हो जाता है, मतलब साफ़ भी करना है, तो इससे अच्छा एक डायरेक्ट बर्तन में आप रखिए और बस वहीं से आप अपना यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा घी बन के तैयार हो गया। और घी आप मान के चलिए कि आधा किलो तो नहीं, लेकिन उससे थोड़ा सा कम बन के तैयार हुआ है। और मेरा जो मलाई था वो बहुत ज़्यादा नहीं था, ढाई सौ ग्राम के करीब होगा, तो आप उस हिसाब से लगा दीजिए कि इतना घी तैयार हुआ है। चलिए इसे हम छान लेते हैं और छानने के लिए मैं थोड़ा सा चम्मच से इसको डाल रही हूँ, जिससे कि अच्छे से इसमें से घी निकल के अंदर चला जाए। और ये जो नीचे की जो तलहटी होती है ना, तलहटी में जो जमा हुआ जो मलाई होता है, इसको हम लोग खुरचन बोलते हैं। और ये खुरचन बहुत ही टेस्टी होती है, पर हेल्थ के हिसाब से इसे खाना ठीक नहीं है। मैं कभी गलत चीज़ें नहीं बोलूँगी, क्योंकि जब बचपन में हम इसे खा लेते थे तो ठीक था, लेकिन जब आप बड़े हो जाते हैं तो इसे मत खाइए। इसमें आप चीनी मिला के थोड़ा सा और गैस पे ऑन करके हल्का सा इसके अंदर मैदा डालिए और फिर इसे एक मिठाई की तरह बना दीजिए। बच्चे खा लेंगे और बच्चों को ही खाने दीजिए और बस उसके बाद इसका यूज़ हो जाएगा, बाकी इसका यूज़ नहीं होता। आप इसकी मिठाई बना लें या वैसे ही बच्चा कोई खाना चाहता है तो आप उसे दे दें। तो ये, ये मेरा घर घी तो तैयार हो गया। आप भी अपना मलाई का घी तैयार कीजिए, इसी तरीके से चम्मच से कीजिए, कोई मतलब आपको झंझट होगा ही नहीं और बहुत अच्छे से घी बन के तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं कि मेरा घी भी दो बर्तनों में है और नीचे मैंने जो खुरचन है उसको डाला है। फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ अगली वीडियो।
तब तक के लिए बाय बाय और मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए।